Hello everyone, welcome to Kitchen Tips. आज हम लोग बहुत ही हेल्दी और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस ऐसी paneer की रेसिपी बनाने वाले हैं। इस रेसिपी का नाम है paneer ki bhurji. आप इसे paneer की सब्जी भी बोल सकते हैं। चलो तो इसे जल्दी बनाना शुरू करते हैं। paneer ki bhurji बनाने के लिए हम लोगों ने लिए टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन और paneer. चलो इन सबको हम लोग बारीक बारीक टुकड़ों में काट लेते हैं और Ginger Garlic का पेस्ट बना लेते हैं। paneer bhurji बनाने के लिए मैंने पाँच से छः प्याज लिए हैं एक पाव paneer के लिए। सारी सब्जियां काट के हो चुकी है। चलो अब गैस पे कढ़ाई गरम करने के लिए रख देते हैं और भुर्जी को तड़का लगाते हैं। कढ़ाई जैसे ही गर्म हो जाएगी वैसे हम लोग इसमें तेल ऐड करेंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने देने के बाद ही हम लोग राई ऐड करते हैं। तेल अच्छा गर्म होने की वजह से आप देख सकते हैं कि राई डालते से ही कैसे फूट रही है। चलो अब हम लोग इसमें जीरा भी ऐड कर देते हैं। जीरा भी फूट रहा है। जैसे ये दोनों फूट जाएंगे वैसे हम लोग इसमें चॉप किए हुए प्याज को ऐड करते हैं। प्याज को थोड़ा सा सॉफ्ट होने के बाद हम लोग इसमें Ginger Garlic पेस्ट ऐड करते हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और थोड़ी देर तक इसे लो फ्लेम पे पकाते हैं। चलो अब इसमें हम लोग काटा हुआ टमाटर, उसी के साथ हरी मिर्च भी ऐड कर देते हैं। टमाटर को भी मैंने बहुत बारीक बारीक टुकड़ों में काट लिया है और हरी मिर्च को भी पहले मैंने दो पीसेस में कट कर लिया है और उसके बाद उसको चॉप किया है। इन सबको अच्छे से मिक्स करके इन्हें थोड़ी देर तक फ्राई कर लेते हैं। आप चाहे तो इस तरह ढक के भी इसे पका सकते हैं। लगभग लो फ्लेम पे मैंने इसे एक से दो मिनट पकाने के बाद चलो अब इसे चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि टमाटर हल्के से सॉफ्ट हो चुके हैं और प्याज भी अच्छा सॉफ्ट हो चुका है। सारी वेजिटेबल अच्छे से पक चुके हैं और आप देख सकते हैं कि कैसे तेल छूटना शुरू हो चुका है। चलो अब इसमें हम लोग थोड़ा सा हल्दी पाउडर, टेस्ट के हिसाब से नमक और टेस्ट के लिए थोड़ा सा गरम मसाला या फिर आप चाहे तो धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। मैंने गरम मसाला ऐड किया है इसलिए मैंने धनिया पाउडर नहीं डाला है। चलो इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे भी थोड़ी देर तक पकने देते हैं। आप चाहे तो हल्दी को अच्छे से पकने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल के भी इसे एक दो मिनट तक पका सकते हैं, लेकिन मैं पानी डालने के बजाय इसे एक दो मिनट तक ढक के ही पकाऊंगी। लो फ्लेम पे पकाने की वजह से सब्जियां बहुत अच्छे से पक जाती है और तेल अच्छे से छोड़ना शुरू कर देती है। चलो अब टाइम है कि हम लोग इसमें paneer ऐड करें। आप चाहे तो paneer को इस तरह ग्रेट करके भी डाल सकते हैं या फिर हाथों से इस तरह तोड़ के भी इसे डाल सकते हैं। paneer का कद्दूकस करके डालने से या फिर इस तरह हाथों से तोड़ने से दोनों का भी टेस्ट अच्छा आता है, या फिर दोनों तरीके से यानी कि मेरी तरह ग्रेट करके और हाथों से तोड़ के भी डाल सकते हैं। सारा paneer डालने के बाद चलो अब इसे मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सारे मसाले अच्छे से फ्राई होने के बाद जब हम लोगों ने paneer डाला, आप इसकी खुशबू से ही इसका टेस्ट का पता लगा सकते हो।
इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब टाइम है कि इसे हम लोग थोड़ी देर तक मीडियम फ्लेम पे ढक के पकाएं। मैंने ज़्यादा से ज़्यादा इसे तीन मिनट तक ढक के पकाया है। आप देख सकते हैं कि इसको भी किस तरह तेल छूटना शुरू हो चुका है। आप इस स्टेज पे चाहे तो इसमें चॉप करके वॉश करके धनिया भी डाल सकते हो। इससे इसका फ्लेवर और भी बढ़िया आएगा। हम लोगों ने अभी गैस बंद कर दिया है। paneer ki bhurji को आप चावल, रोटी के साथ, पूरी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही जल्दी और बहुत ही डिलीशियस बनने वाली paneer ki bhurji खाने के लिए रेडी है। ऐसी रेसिपीज़ और देखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ ही में बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you for watching. Please like, share and subscribe.